सुबह सुबह जल्दी उठकर तैयार होना और salaar देखने जाना इतना क्रेज और फिर आप सबके लिए आके review रिकॉर्ड करना था, तो उसी एक्साइटमेंट के साथ मैं पहुंच गई थिएटर में। salaar भाई एक prashanth neel फिल्म है और ये जो डायरेक्टर है ना, उन्होंने भाई एक फार्मूला क्रिएट किया हुआ है कि उन्होंने जो kgf 1 में और kgf 2 में जो है दोनों में बहुत ही अच्छा काम किया हुआ है। बट भाई वही रीयूज किया है उन्होंने salaar movie में भी। जब टीज़र और ट्रेलर आया था तो भाई मुझे ऐसा लगा था कि बहुत ही मज़ा आ गया भाई, मज़ा आ गया। बट स्टोरी ना अगर आप देखोगे ना तो कुछ हद तक वैसी ही है, बट स्टोरी और कैरेक्टर भी चेंज है इसमें और थोड़े चेंज भी है और स्ट्रेंज भी है। उन सबको ना प्रेजेंट करने का तरीका, स्क्रीन पे दिखने वाला कलर, रिएक्शंस, भाई लोग शॉट्स सब आपको सेम ही सेम लगेगा। इवन जो एक्शन आपको उसमें दिखने वाला है ना वो सब भी सेम ही लगता है। तो एक्सपेक्टेशन वो ही लेके जा सकता है भाई लोग जिन लोगों ने kgf की दुनिया नहीं देखी हो। एकदम डीप में जाने का, लॉजिक खोजने का ट्राई भी मत करना, क्योंकि लॉजिक का एल भी आपको मूवी में नहीं देखने को मिलेगा। मूवी के सीन्स पे क्वेश्चन करोगे तो बस आंसर ढूंढते रह जाओगे, बट आंसर नहीं मिलेगा। इसीलिए मूवी को बस एंजॉय करना। prabhas का स्क्रीन प्ले है, जो स्क्रीन प्रेजेंस है, जो स्क्रीन प्ले है उनका, उन पे ही इन लोगों ने सारी पिक्चर्स निकाल दी है, क्योंकि जो डायलॉग्स है ना इसमें बहुत ही ज़्यादा मिनिमल है। ढाई घंटे के बाद जेल वाला एक सीन आता है जहाँ पे हीरो ने चार लाइन बोली और मुझे लग रहा है कि भाई ये कुछ बोल भी रहा है क्या। बट अब ये मत सोचना कि हीरो के डायलॉग्स नहीं है भाई, हीरो के डायलॉग्स है लेकिन सारे वन लाइनर है, क्योंकि मैच्योरिटी वाला काम तो मूवी के साइड कैरेक्टर्स ने ही किया है। हाँ, एक चीज़ आपको जो इम्प्रेस करेगी वो कुछ ऐसे सीन्स है जिनमें आपको दिखेगा अरे यार क्या सीन है, वाह। वो है स्लो prabhas का स्लो मोशन में आना, prabhas को स्लो मोशन में देखना। वो सीन है जब उनके दस बारह हाथ बन जाते हैं और हवा में सब कुछ उड़ रहा है, लोग उड़ रहे हैं, सब कुछ उड़ रहा है। वो एक सीन आपको है जो ज़रूर वाह करेगा। कॉम्प्लेक्सिटी तो भर भर के है मूवी में भाई। आप अपनी सीट पे अगर चिपक के बैठ रहे हो टाइट से बिना हिले डुले तो ही आपको मूवी थोड़ी बहुत समझ में आ सकती है, अदरवाइज समझने का ट्राई करोगे तो हिल डुल के तो बिना हिल, हिले डुले तो आपको समझ में नहीं आने वाली। तो इसलिए हिलना डुलना मत, अटेंशन चाहिए वहाँ पे। कहानी आपको लगेगी कि सेकंड हाफ में स्टार्ट हो रही है कुछ इस तरीके से। एक सीन तो ऐसा है कि जहाँ prabhas हाथ धो रहे हैं तो उनके, उनको वहाँ पे खून दिखाई देता है। तो मूवी की कहानी कुछ ऐसे है जो कि सात साल पुरानी जा रही है, जो कि उन्होंने सेकंड हाफ में स्टार्ट की है। लगता है आगे की कहानी तो पूरी पिक्चर जो है नेक्स्ट पिक्चर में दिखाने वाले हैं। ऐसी तो मूवी है। ये मूवी आपको इमोशनल करने वाली है, इसीलिए थोड़ी सी दोस्ती पे इन्होंने फोकस किया है इमोशन करने के लिए, जो थोड़ा बहुत which is like good but इतना सफिशिएंट भी नहीं है जिसको आप कह सकते। लव एंगल्स तो यार दिख ही नहीं रहे कि कुछ है भी क्या लव एंगल। हाँ, एक अपडेट मूवी में है जिसकी वजह से इन्होंने मूवी को एटीन प्लस कर दिया, क्योंकि वो वायलेंस वाला सीन है जहाँ पे prabhas सबके सर काट रहे हैं भाई। जो मूवी में मुझे जो सबसे पसंद आया मूवी का वो मूवी के है कस्टम्स, इसकी हिस्ट्री और इसकी जो वर्ल्ड बिल्डिंग का स्टाइल है वो मुझे थोड़ा बहुत आज मूवी में पसंद आया है। एक बात तो मुझे समझ में आ गई है कि मूवी के स्टार्ट में यार समझ आई कि नहीं? समझ नहीं आई है, सॉरी, कि मुझे समझ नहीं आई है कि मूवी के स्टार्ट में एक जगह उन्होंने लिखा special thanks to rock star Yash, लिख के तो आ रहा है बट यार मुझे कहीं दिखाई नहीं दे रहे। आप सबको दिखाई दिए क्या? अगर जिसने देखी बताना कि आपको दिखाई देगा, क्योंकि मैं तो मूवी में खोजती रह गई, मूवी ख़त्म हो गई, मेरे को थिएटर से बाहर निकलना है भाई, वो नहीं दिखे। तो मुझे तो भाई kgf बहुत ज़्यादा ही पसंद आई थी। ये भी वन टाइम वॉच आप कह सकते हैं, अगर आप, अ, prabhas फैंस हो, आपको prabhas पसंद है और उसके आप कुछ भी नहीं सुन सकते अगेंस्ट में, तो ये मूवी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। मगर आप एक नॉर्मल बंदे हो यार जो मूवी देखना चाहता है, एंजॉय करना, जिसको एक्शन पसंद है उसको भी कुछ हद तक पसंद आ सकती है, बट नॉट दैट लेवल. तो भाई लोग घर में बैठ के kgf आप देख सकते हो, वो आपको ज़्यादा बेटर लगेगी। बाकी आप खुद समझदार हो। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, कमेंट करना, सब्सक्राइब करना। बाकी तो आप बहुत समझदार हो, आपको अब तक समझ में आ ही गया कि salaar आपको देखनी चाहिए कि नहीं देखनी चाहिए। तब तक के लिए बाय बाय।